एक बार की बात है, एक छोटी से गाउव में किशन नाम का एक दयालू और महनती किसान रहता था, वो अपनी फसलों की अच्छे से देखवाल करता था, वो अपने खेतों में सबजेया उगाता था, किशन अपनी पत्नी सुधा के साथ रहता था, गाउव में सबजेया बेच कर अपने परिवार का गुजारा करता था, किशन के साथ साथ उसकी पत्नी सुधा भी खेती बाड़ी में उसकी मदद करती थी, खेत में ही एक कुआ था, एक दिन सुधा और किशन खेतों में काम कर रहे थे, तभी उन्हें कुए में कुछ गिरने क कि आवाज सुनाई दी, ऐसा लगा कि किसी ने तो कुए में चलांग मारे, आहा मुझे भी ऐसा ही लगा, चलो देखते हैं, कुए के अंदर जहाक कर देखते हैं, कोई होगा तो नजर आएगा, उन्होंने कुए में जहाका तो उनको कुछ नजर नहीं आता, यहां तो कोई अभी नजर नहीं आ रहा है, लगता है, कहीं और से आवाज आ रही थी, जाने दो, चलो, जो बचा हुआ काम पूरा करते हैं, ऐसा कह कर वहां से चले जाते हैं, तोकरी में सबजिया डालने लगते हैं, भाग्यवान, मैं गाव में सबजी बेच कर ही घर आऊंगा, तुम घ जाके घर का काम खतम करना, ठीक है जी, किशन गाव में सबजी बेचने चला जाता है, सुधा घर चली जाती है, दूसरे दिन किशन अकेले ही खेतों में चला जाता है, क्योंकि उसे खेत में पानी देना था, मगर मोटर काम नहीं कर रही थी, इसलिए वह उसे देखने लगत है, जब वह मोटर चलने लगती है, तो खेत में पानी आने लगता है, मगर इस काम में बहुत देर हो जाती है, सब्सियों में पानी देने के बाद जब किशन मोटर बंद करने जाता है, तब उसकी नजर कुए पर पड़ती है, कुए के ऊपर चुलेल बैठी हुई नजर आत रहा था, जैसे तैसे ओ घर आ जाता है, किशन की हालत देखकर सुधा ने पूछा, क्या उआ जी, इतने परेशान क्यों दिख रहे हो, क्या बताओ भाग्यवान, मैंने एक चुडेल को देखा, क्या चुडेल, हाँ हाँ चुडेल, हमारा जो कुण है, वहाँ एक चुडेल रह जैसे तैसे मैं अपनी जान बचा कर भागाया, हम इतने दिनों से खेतों में काम कर रही है, लेकिन चुडेल कभी नजर नहीं आई, हो सकता है, आपको कोई वहम हुआ होगा, दूसरे दिन किशन सुधा के साथ खेतों में चला जाता है, सुधा कुए के पास जाकर देखती ह लेकिन उसको कोई चुडेल नजर नहीं आती, यहां तो कोई चुडेल नहीं है, किशन वहां आता है, उसको भी चुडेल नजर नहीं आती, लेकिन उनको वहां एक मटका मिलता है, सुधा कहती है, यह मटका यहां कहां से आया, यह चुडेल का मटका हो सकता है, यहां कोई च मत्के को लेके किशन सुधा घर आते हैं। ये आवाजे कहां से आ रही है। इस बार दोनों दर जाते हैं। लेकिन कोशिश करके आवाज का पता जानने के लिए कमरे से बाहर आते हैं। उन्हें इस बार मत्के में एक चुरल नजर आती हैं। ओ दोनों दर जाते हैं। क्या करे भाग्यवान, ये हमें मात डालेगी। सुधा कहती है, ये तो मेरी बेवकूफी थी, कि मैं ये मत्का घर लेकर आए। हमें कुछ तो करना पड़ेगा, वरना ये हमें छोड़ेगी नहीं। एक काम करते हैं, हम घर से बाहर जाते हैं, सुबह होने का इंतजार करेंगे। जब सुबह हो जाएगी, कुछ ना कुछ हम कर लेंगे। मत्के को दूर से देखते हैं, अब चुरल वहाँ पर नहीं होती। किशन मत्के को उठा कर जंगल लेकर जाता है, मत्के को जोर से जमीन पर पटक देता है। इस बारे में सोचते हैं कि जीवन में कभी भी ऐसा काम नहीं करेंगे. जिस चीज के बारे में उनको नहीं पता ऐसी कोई भी चीज घर पर नहीं लाएंगे.